Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब? एंड आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। भगवान करे आपका ये आने वाला साल और आने वाले हर दिन आपके बहुत अच्छे जाए, हेल्दी रहें। तो यहाँ पे ये Christmas का दिन ही है, हमने कुछ ज़्यादा नहीं किया, जो भी किया आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और मेरी कोई भी है ना लास्ट वीक में कोई भी वीडियो नहीं आई, मीन्स एक ही आई, कोई दिल ही नहीं किया, पता नहीं क्यों, कैमरा उठाने का, कुछ भी शूट करने का या फिर वीडियो अपलोड करने का, कुछ था भी नहीं अपलोड करने को। ये थोड़ा बहुत क्लिप ली, वो शेयर कर लिया। लेकिन इस इन बिटवीन मुझे इंस्टा पे और यहाँ पे कमेंट आया कि ड्राई क्रैनबेरी ले सकते हैं कि नहीं, तो वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी। यहाँ पे स्टफ bell pepper बना रही हूँ, जैसे मैंने कहा हाई पोटेशियम डिटेक्ट हुआ है, सो थोड़ा सा पोटेशियम का मैं कंट्रोल कर रही हूँ अभी। सो इस हिसाब से यहाँ पे ना हम लोग ने मीन्स वो यूज़ नहीं किया टमाटो सॉस, अदरवाइज़ इसमें टमाटो सॉस जाता है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह से बिना टमाटो सॉस के भी बहुत अच्छा लगा, मुझे पसंद आया। जब हम एक बार ना मेंटली प्रिपेयर हो जाते हैं कि हमें ये चीज़ नहीं खानी है, तो उसके ऑप्शन हम जब ढूंढ लेते हैं तो फर्स्ट फ्यू टाइम्स होता है कि नहीं अच्छा लगा। लेकिन मेरे केस में ये होता है कि मुझे फर्स्ट टाइम से ही वो चीज़ें पसंद आने लगती है, क्योंकि बस एक दिमाग में बैठा लेती हूँ ना कि ये हेल्थ अकॉर्डिंग मुझे यही लेना है, तो फिर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो I don't know, मैं इस इस बाबत में थोड़ी मेंटली स्ट्रॉन्ग ज़्यादा हूँ खाने के बाबत में, पहले नहीं थी, लेकिन कहते हैं ना जब हमारे साथ कोई भी प्रॉब्लम होती है ना उसके बाद हम हो ही जाते हैं। राइस की जगह यहाँ क्विनवा यूज़ कर रहे हैं। क्विनवा हेल्थ के लिए तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन इसमें ना कंपेयर टू हमारा वाइट राइस हो गया, ब्राउन राइस हो गया, वो ज़्यादा हेल्दी होता है हमारे लिए, क्योंकि उसमें पोटेशियम कम होता है। लेकिन हेल्थ वाइज अगर क्विनवा देखो ना तो इसमें आयरन रिच बहुत ज़्यादा है, मैग्नीशियम है, फाइबर है, सो इस हिसाब से काफ़ी अच्छा है। लेकिन पोटेशियम के हिसाब से देखो तो compare to this brown rice and white rice ज़्यादा, लेकिन फिर भी थोड़ी सी इसमें जाती है। तो मौसमी अपने लिए क्विनवा यूज़ कर रही थी, तो फिर मैंने अपने अलग से राइस नहीं किया, क्योंकि थोड़ा सा ही इसमें यूज़ होता है, एक एक चम्मच जाएगा दोनों में, इतना कुछ ज़्यादा जाता नहीं, एक से दो चम्मच, तो कोई इतना बिग डिफरेंट नहीं था। सो क्रैनबेरी का जो पल्प बनाया था मैंने, उसको इस तरह से मैंने बताया था ना आपको कि फ्रोज़ कर दिया था, सो इसको मैं डिमोल्ट करके जिप लॉक में भर के रख लूँगी। सो ये सच मानिए मेरे तो बहुत काम में आ रहा है ये। और आपने पूछा था कि ड्राई क्रैनबेरी यूज़ कर सकते हैं कि नहीं, मैं पहले एक बार दो एक दो बार मैंने बहुत टाइम जब ये क्रैनबेरी मैं लेती थी ना तब मैंने स्टार्ट में यूज़ किया था।
फ्रेश क्रैनबेरी से वो ड्राइड वाली बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि वो शुगर कोटेड होती है, शुगर काफ़ी होता है इसमें। सो, अगर आप वो लेना चाहते हो तो वो आपकी मर्ज़ी है, कोई हेल्थ बेनिफिट्स उससे नहीं मिलेगा आपको। जिस पर्पज़ से अगर आप ले रहे हो तो नहीं मिलेगा, टेस्ट के पर्पज़ से ले रहे हो तो देन इज़ ओके, क्योंकि हाई शुगर होता है। और ऐसा भी नहीं है कि कहीं हम जा रहे हैं आ, कुछ खा लिया तो डिफरेंट बात है, लेकिन अगर रूटीन की चीज़ में हम ऐड कर रहे हैं, रूटीन की हमारे एवरीडे के जो मील हम प्रिपेयर कर रहे हैं, अगर उसमें अगर खा रहे हो और इतनी शुगर ले रहे हो, क्योंकि हम वहीं तो स्टॉप होते नहीं है ना कि भी चलो एक मुट्ठी हम क्रैनबेरी सलाद में ले लिया और हमारा काम हो गया। बहुत सारी बिसाइड दैट चीज़ हम खाते हैं ड्यूरिंग द डे, तो सारा कुछ एंड ऑफ द डे हम एडअप करें तो सब चीज़ें बहुत ज़्यादा हो जाती है। सो इस हिसाब से आप सोच के देख लो कि खानी चाहिए कि नहीं। हाँ, अगर आपको कहीं पे विदाउट शुगर और ड्राई मिल जाए देन इज़ ओके है, लेकिन वो जैसे मैंने कहा ना, ये काफ़ी खट्टी होती है। मैं इसकी चटनी बहुत बनाया करती थी तो उसमें शुगर जाती है। सो बहुत मीन्स कि मैं इस तरह की जब हम पहले पार्टी वगैरह रख लिया करते थे ना, Christmas की हम जाते थे कहीं तो और हमारे यहाँ कहीं रख लेते थे, हम पहले किया करते थे, तो उसमें चटनी यूज़ किया करती थी। तो पार्टीज़ वगैरह में क्या होता है कि जैसे मैंने कहा ना कि हम कहीं जा रहे हैं तो इस ओके है कि कभी कभार खा लिया, लेकिन अगर एवरीडे की रूटीन में हम इतनी शुगर लेंगे ना तो फिर तो थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी। सो, यही अपडेट था इसका। क्विनवा यहाँ पे हो गया है। ये राइस टू कंपेयर थोड़ी सी ज़्यादा टाइम लेता है। और इसको ना वो छलनी में जो मेरे पास कॉलेंडर है थोड़े से उसके बड़े छेद होते हैं, सो उसमें ड्रेन करूँगी तो सारा क्विनवा निकल जाएगा। तो मैंने पहले ऐसे ही निकालने का ट्राई किया, लेकिन वाटर इसमें काफ़ी रिटर्न कर रहा था, तो फिर मैंने छलनी जो होती है चाय वाली उसमें से पानी मैंने सारा वो कर दिया, क्योंकि इतना फिर वेस्टेज जाता वो कॉलेंडर में। तो यहाँ पे अनियन एंड ब्रोकली सॉटे कर लिया है स्टफ बेल पेपर में डालने के लिए। जैसे मैंने कहा कि बिल्कुल भी टमाटो इसमें यूज़ नहीं कर रहे हैं, अदरवाइज़ टमेटो सॉस एनचिलाडा का सॉस बनाती हूँ ना, वो वाला मैं इसमें यूज़ करती हूँ तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। लेकिन ये मुझे तो बिल्कुल भी मिस नहीं हुआ कि मैंने इसमें टमाटो सॉस यूज़ नहीं किया है, क्योंकि थोड़ा सा जो पल्प कंटेनर में बचा था ना, जो थोड़े बहुत उसके रह जाते उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें ऐड कर दिया था हम लोग ने, तो जो खटाई चाहिए ना वो आ गई थी इसके अंदर। सो कुछ कुछ इतना मिस नहीं किया मैंने। सो बस आप लोग पूछते हो ना कि डाइट कैसी होनी चाहिए kidney के ट्रांसप्लांट, तो बस यही छोटी छोटी सी चीज़ें जो होती हैं बस चेंज कर लो अपने एवरीडे रूटीन के खाने पीने में, तो कुछ कुछ भी आपको मिस नहीं लगेगा। आपको ऐसा भी नहीं लगेगा कि हम कोई बॉयल फूड खा रहे हैं। बॉयल फूड बिल्कुल भी नहीं खाना है आप आफ्टर kidney ट्रांसप्लांट, क्योंकि वो ना दो चार दिन जाए जाएगा। अगर आपको लॉन्ग लाइफ हेल्दी रहना, हेल्दी तो रह लोगे, बॉयल फूड से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर कब तक हम रह पाएंगे ना। चार दिन खाने के बाद हम फिर वही टेस्टी वाला खाना ढूंढने निकलेंगे और टेस्टी फिर ऐसा होगा कि बिल्कुल भी जंक फूड पे आ जाएंगे। उससे अच्छा है कि इस तरह से मेंटेन करके सारा कुछ बैलेंस करके खाए तो हमें भी मज़ा आए, क्योंकि लाइफ में मज़ा भी होना बहुत ज़रूरी है। बोरिंग लाइफ तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती ना हमें। हमें ऐसे तो है नहीं भी कि चलो बिल्कुल भी बॉयल फूड खा करके हम रह लेंगे, नहीं रह पाएंगे। ये दो चार दिन की बात हो तो ठीक है, अदरवाइज़ नहीं रह पाएंगे। तो हर एक चीज़ को अपनी तरह से अपने हिसाब से कुछ टेस्टी उसे बनाइए, खाइए और सब कुछ खाइए। जिस तरह से जब भी प्रॉब्लम कोई आती है तो उस चीज़ को अवॉइड कीजिए। जैसे कि अभी मुझे थोड़ा सा पोटेशियम लग रहा है तो मैं वो चीज़ को अवॉइड कर रही हूँ, और जब आएगा कि डॉक्टर कहेंगे कि नहीं हाँ भाई ये, ये टेम्पररी था, परमानेंट नहीं है तुम्हारा पोटेशियम हाई, तो फिर भी मैं अपने तरफ से अब तो कंट्रोल ही करूँगी। हाँ, इतना ज़्यादा नहीं करूँगी। अभी जैसे मैंने कम्प्लीटली टमाटो वगैरह जो भी पोटेशियम हाई की चीज़ें हैं बंद की हैं, वो कम्प्लीटली नहीं करूँगी, लेकिन धीरे से उसे मैं कट डाउन तो डेफिनेटली करूँगी, क्योंकि अब मुझे पता चला है कि मेरी बॉडी में वो प्रॉब्लम आनी शुरू हुई है, तो उस हिसाब से मैं अपनी डाइट में कन्वर्ट करूँगी। फिर अब तक तो मैंने ये, ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम नहीं थी, फेस नहीं की थी, तो मैं अपने हिसाब से हाँ ओवर नहीं खाती थी, लेकिन किसी चीज़ को मैंने अवॉइड भी नहीं किया है। सो जैसे मैंने कहा ना, ये क्रैनबेरी का थोड़ा सा वो बचा था, वो भी हम लोग ने इसमें यूज़ कर लिया, सो जिससे पोटेशियम का थोड़ा सा मैं कंट्रोल कर सकूँ और टेस्ट भी आ जाए। सो मौसमी ने अपने ऊपर चीज़ रखा है, मैंने चीज़ उसको मना कर दिया कि मेरे में मत रखना। तो वैसे चीज़ तो मुझे काफ़ी पसंद है, ऐसा नहीं है कि मैं चीज़ को अवॉइड कर रही हूँ, लेकिन जहाँ जो चीज़ में मुझे लगता है ना कि ये विदाउट चीज़ मुझे अच्छी लगती है तो मैं उसमें नहीं लेती। जैसे कि सैंडविचेस हो गए, सैंडविच में मैं बिना चीज़ के ही लेती हूँ, मुझे कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं आती है चीज़ बिना खाने में। अगर नाचो हो गया तो डेफिनेटली वो तो चीज़ के बिना अच्छा लगेगा नहीं। सो जिस फूड में डिपेंड करता है कि किस चीज़ में मुझे चीज़ चाहिए, इसके बिना नहीं अच्छी लगेगी, उस हिसाब से मैं लेती हूँ। सो यहाँ पे बस मेरा हो गया है बिना चीज़ का और मौसमी का हो गया चीज़ वाला। तो हम लोगों का इस तरह का Christmas का था, कुछ ज़्यादा कुछ भी नहीं किया, कहीं गए भी नहीं थे, कुछ भी नहीं, बस पूरा दिन रिलैक्स किया। शाम को खाने पीने के बाद मूवी वगैरह वॉच किया। और साथ में ना मैंने क्विनोआ में जो वेजिटेबल सौटे किए हुए थे ना वो बच गए थे, सो उसको मैंने मिक्स कर लिया। एक एक चम्मच भी नहीं, आधा भी नहीं, थोड़ा सा फ्यू ड्रॉप्स के जितना ही मैंने वो ऐड किया था क्रैनबेरी का जूस, तो उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा था। साइड में मैंने थोड़ा सा वो ले लिया। इस तरह से मेरा हम लोग का आज का ये लंच हो गया। और यहाँ पे हम लोग मूवी देख रहे थे और मूवी देखते देखते बीच में मौसमी को भूख लग रही थी, तो मैंने पनीर थे मेरे पास बना के मैं थोड़ा रखती हूँ घर पे, क्योंकि मौसमी को इस तरह का होता है ना कि कभी कुछ दिल कर गया तो हैंडी हो तो अच्छा काम में आ जाता है। सो ये होममेड पनीर है, उसके अंदर थोड़ा सा तेल, नमक, मिर्ची, थोड़ा सा गरम मसाला, हल्दी डाल के इसे मैरिनेट करने मैंने रख लिया।
अराउंड टेन मिनट के जितना रखा होगा। और इसको फिर मैं आ, क्या बोलते हैं पैन में ही इसे सौटे कर लूँगी, थोड़ा सा क्रिस्पी कर लूँगी इसको। और आई होप सो आप लोगों की Christmas बहुत अच्छी रही हो। हम लोगों की तो बस इस तरह की कुछ रही, जैसे मैंने कहा हम कहीं भी बाहर नहीं निकले थे, एकदम से लेज़ी कोजी होके घर पे पड़े थे। और बहुत ही ठंड थी ना बाहर आउटसाइड, एक्चुअली बारिश भी बहुत थी इस दिन, बहुत ही पूरा आई थिंक तीन दिन तक बारिश रही। तो इस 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 तरह के वेदर में कहीं जाने का दिल भी नहीं करता था, हम लोग निकले भी नहीं बाहर कहीं भी। तो बस यहाँ ये पनीर हो गया है बन करके रेडी, क्रंची क्रंची सा मौसमी को चाहिए था। और उसके साथ मैंने कॉर्न थोड़े से माइक्रोवेव में स्टीम कर लिए थे। मुझे ये कॉर्न बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं, भुने हुए कॉर्न से ज़्यादा मुझे ये पसंद है। तो मैंने अपने लिए कॉर्न किया, हस्बैंड ने भी भुने, हस्बैंड के मैंने भुना था, वो कोई वो नहीं लिया मैंने वीडियो, उनको भुने हुए पसंद आते हैं, ऊपर नमक मिर्ची नींबू डाल करके, और मैं एज इट इज़ ही खा लेती हूँ। सो किस किस को इस तरह के कॉर्न पसंद आते हैं मुझे बताना ज़रूर से, मुझे तो ये काफ़ी पसंद आते हैं। सो बस हम लोग का Christmas इस तरह से रहा। तो तो बस इस वीडियो का मैं यहीं एंड करती हूँ। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में या वीडियो में। तब तक stay healthy, stay happy, happy new years again आप सभी को।